Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Guys, नया टॉपिक लेकर आया हूं मैं, पेट से जुड़ी हुई बीमारियां। कितनी बीमारियां होती है डाइजेस्टिव से रिलेटेड जो बीमारियां है, एक नहीं दो नहीं बहुत सारी बीमारियां मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ठीक है, सिम्टम्स देखेंगे, Medicine देखेंगे, उन बीमारियों का हम लोग अलग अलग बीमारियां सिक्वेंशियली में टॉपिक डाल के आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। स्टार्ट करते गाइस। सबसे पहले एक बेसिक सी डिसीज लेते हैं हम लोग सिंपली। यहाँ पे सबसे पहले जो डिसीज आती है हमारी सीलियक डिसीज है ना। सब पेट से जुड़ी हुई बीमारियों के बारे में और उनके इलाज के बारे में, लक्षण, कारण क्या है, होता क्या है, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषाओं में समझेंगे। देखिएगा सीलियक डिसीज क्या होता है। सीलिया हमारे जो इंटेस्टाइन से जुड़ी हुई, आंतों से जुड़ी हुई बीमारी होती है। देखिएगा क्या होती है समझे। सबसे पहले इंट्रोडक्शन उसके बारे में हम लोग समझेंगे। Celiac, what is a celiac disease, celiac disease होती क्या है, ठीक है। देखिएगा celiac disease also known as sprue, sprue या फिर इसको हम लोग दूसरे नाम से बोल सकते हैं कोलिक, है ना। सीलियक डिसीज को स्प्रू या कोलियक भी कहा जाता है। बहुत ज्यादा देखी जाती है गाइस, ऐसा नहीं कि नहीं देखने को मिलती है बाजार में, बहुत सारे लोगों में होती है बीमारी, ठीक है। This is small intestine disease. फिर से मैंने रिपीट करता हूँ, स्मॉल इंटेस्टाइन कौन सी, छोटी आंतों से जुड़ी हुई एक बीमारी होती है, in which is also called, जिसे हम लोग Digestive disorder के नाम से भी जानते हैं। ये Digestive disorder के अंदर में आती है गाइस, ठीक है। ये Digestive disorder के अंदर हमारी डिसीज आएगी। दूसरी चीज देखिएगा, in this disease patient not able to eat gluten. इसमें क्या होता है, मरीज जो है इस बीमारी के होने के बाद जो मरीज रहता है ना, मरीज को ग्लूटन की प्रॉब्लम हो जाती है, eat not able to eat gluten. अब बोलोगे सर ग्लूटन क्या है, इस बीमारी में होने पर मरीज अपने जीवन में ग्लूटन का सेवन या फिर ग्लूटन नहीं सेवन कर पाता है, ग्लूटन को नहीं खा पाता। ग्लूटन क्या होता है भैया, गेहूं के अंदर पाए जाने वाला एक प्रकार का प्रोटीन होता है, ठीक है। लिखा है gluten is a protein, gluten is a protein which is present in wheat, यानी कि कहाँ पे प्रेजेंट होता है हमारा, सिंपली ये प्रेजेंट होता है गेहूं के अंदर। कहाँ पाया जाता है हमारा, गेहूं के अंदर पाया जाने वाला एक प्रकार का प्रोटीन होता है, एक प्रकार का प्रोटीन है जो कि हमारे गेहूं के अंदर पाया जाता है और राई में भी पाया जाता है, राई वगैरह के अंदर मिलेगा, गेहूं के अंदर पाया जाए। अब बोलोगे सर इसका और जो हमारे सीलियक डिसीज का क्या कनेक्शन है वो हम समझेंगे। इतना समझ में आया कि भैया सीलियक एक प्रकार की बीमारी है जो कि छोटी आंतों से जुड़ी हुई एक बीमारी है और यह ग्लूटन में गड़बड़ होती है, यानी कि ग्लूटन हम हमारी बॉडी उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाती, पूरी तरह से उसे रेजिस्ट कर देती है, उसे हम लोग सीलियक डिसीज कहते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखिएगा नेक्स्ट, इसमें सीलिएक डिसीज में बंदा बोल रहा है in this disease effect villi of, villi क्या चीज है वो समझेगा, विलाई ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत के अंदर जो विलाई होती है ना गाइस, छोटी आंत के अंदर जो विलाई होती है वो इफेक्टेड हो जाती है। अब ये विलाई क्या होती है देखिएगा, विलाई कुछ नहीं होती है, सिंपली मैं इसको यहाँ पे जूम करता हूँ, विलाई सिंपली समझाता हूँ मैं, कुछ नहीं, हमारे जो इंटेस्टाइन वाला भाग होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन वाला भाग, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर इनसाइड व्यू अगर हम देखेंगे तो इस तरह की कुछ विलाई नजर आती है आपको, ठीक है। विलाई ये हेल्दी विलाई है, ये इफेक्टिव विलाई है, सीलियक डिसीज में ऐसी हो जाती है। अब मैं इसको बाद में समझाऊंगा। विलाई मतलब ऐसी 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 फिंगर जैसी धागे जैसी संरचना रहती है जो कि एब्जॉर्प्शन, पतली सी सुई जैसी रहती है जो कि एब्जॉर्प्शन का काम करती है वो, ठीक है। बताता हूं मैं आपको। It is in this if patient has gluten then his immune system affected. Immune system का रोल आ गया यहाँ पे। अब अटैक ऑन इंटेस्टाइन, यानी कि जब भी आपको इस प्रकार की सीलियक बीमारी होती है, यदि मरीज में, बीमारी से पीड़ित मरीज में ग्लूटन, यदि ग्लूटन की बात करें, ग्लूटन का सेवन करता है तो उसकी प्रतिरोधक तंत्र उसकी छोटी आंत पर प्रभाव डालता है। कहाँ पे प्रभाव डालेगा ये लाइन समझिएगा, नीचे वाली छोटी आंतों के ऊपर इफेक्ट करता है। कब करता है? जब हम ग्लूटन खाते हैं। यानी कि ये चीज समझ में आई कि भैया सीलियक बीमारी हमारे इम्यून तंत्र, प्रतिरोधक तंत्र से जुड़ी हुई एक बीमारी है, ठीक है। इस बीमारी में क्या होता है कि जब भी मरीज गेहूं का सेवन करता है, ग्लूटन जो प्रोटीन खाता है, तो उसका जो इम्यून सिस्टम है, तंत्रिक जो उसका प्रतिरोधक तंत्र है, वो एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करता है, यानी कि प्रतिरक्षा तंत्र को प्रोड्यूस करता है, प्रतिरक्षा को, और वो हमारी जो स्वच्छ कोशिकाएं होती है उनको मारने लगती है, नहीं पहचान पाती। इसे हम लोग इम्यून डिसऑर्डर के अंदर भी जानते हैं। It is hereditary disorder. इस सीलियक जो बीमारी है ना गाइस, ये एक प्रकार की कैसी बीमारी है? ये एक प्रकार की अनुवांशिक बीमारी है, यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी फैलती है। ये देखा गया है, अनुवांशिक बीमारी के अंदर आता है, नॉर्मली भी हो सकती है और हेरिडेटरी तो होती ही है, ठीक है गाइस। तो ये समझ में आया कि इम्यून सिस्टम से जुड़ी हुई बीमारी है हमारी, होती छोटी आंतों में है पर इम्यून सिस्टम उस पर अटैक करता है यदि हम ग्लूटन खाते हैं। तो इसीलिए व्यक्ति को लाइफ टाइम बिना ग्लूटन का सेवन करना पड़ता है, दूसरी चीजों को उसको खाना पड़ता है जिसमें ग्लूटन नहीं पाया जाता हो, ठीक है। ठीक है, आगे बढ़ता हूं मैं। सिम्टम्स, यदि लक्षणों की बात करें तो मरीज में अगर इस तरह की दिक्कतें देखने को मिल रही है तो पहला जो सिम्टम देखने को मिलेगा गैस फॉर्मेशन। देखो गैस फॉर्मेशन नॉर्मली भी होती है, बीमारी में भी होती है। मरीज को कंटिन्यूअसली कॉन्स्टिपेशन बना रहेगा, है ना, हमेशा कॉन्स्टिपेशन बना रहेगा, मतलब कब्ज बनी रहेगी उसको, ठीक है। उसके अलावा उसको एब्डोमेन स्वेलिंग, पेट में बहुत ज्यादा सूजन वगैरह देखने को मिलेगी। वेट लॉस, मरीज का वजन भी कम होगा, बिल्कुल कम होगा वजन उसका, ठीक है। क्यों वजन क्यों कम होगा? क्योंकि विलाई ठीक प्रकार से अवशोषण नहीं कर पा रही है, इस वजह से होगा।
वीकनेस, कमजोरी आना, बिल्कुल कमजोरी आएगी, वजन कम होगा, कमजोरी आ जाएगी, पेट में कब्ज बनी रहेगी, गैस बनेगी, मरीज को कमजोरी टाइप की महसूस होगी, मतलब सीलियक डिसीज के संकेत है। अभी भी कंफर्मेशन आप नहीं कर पाओगे यहाँ पर कि एक्चुअल में आपको सीलियक डिसीज है, बट ये सिम्टम्स मरीज में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट आता है आपकी मेडिकेशन। अब देखो दवाइयों का क्या आप इस्तेमाल करोगे। पहली चीज तो हमने समझी कि भैया इम्यून तंत्र हमारे प्रतिरोधक तंत्र से जुड़ी हुई बीमारी है, यानी कि जब भी हमें कभी गलती से किसी मरीज ने ग्लूटन खा लिया, उसको पता नहीं है सीलियक बीमारी है, सीवियर प्रॉब्लम होने लगी, एलर्जी होने लगी, बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम अटैक करने लगा उसको, ठीक है, तो उस कंडीशन में आप उसके इम्यून सिस्टम को सप्रेस करोगे, दबाओगे। इम्यून सिस्टम को सप्रेस करने के लिए जो Medicine सबको पता है डेक्स्ट्रोमेथासोन यूज होती है। ये क्या करती है, it is use to surprise नहीं, सप्रेस है ये, ठीक है, suppress the immune system work against inflammation, ठीक है। यदि कोई इन्फ्लामेशन शरीर में होती है, ग्लूटन खाने के बाद सीलियक में प्रॉब्लम आती है, तो हमें डेक्स्ट्रोमेथासोन यानी कि स्टेरॉइड का इस्तेमाल करना है। इससे एक्चुअल में क्या होगा, इससे जो आपका इम्यून सिस्टम है वो प्रॉपरली सप्रेस हो जाता है, उसे प्रतिरोधक तंत्र की क्रिया को कम करता है और इन्फ्लामेशन जो होती है ना शरीर में, उस इन्फ्लामेशन को भी ये कम करने में मदद करेगा। डोजेस की बात करूं, वैसे तो पेशेंट को देखने के बाद ही डोजेस डिसाइडेड होते हैं, बट फिर भी स्टैंडर्ड डोजेस की बात करूं तो 0.75 mg BD दिन में मरीज को 2 बार ये दवाई दी जा सकती है। इससे क्या होगा, उसका इम्यून सिस्टम थोड़ा सप्रेस होगा, कम होगा, इन्फ्लेमेशन ठीक होगी मरीज की, उसको रिलीफ लगेगा इस चीज से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कुछ एंटीबायोटिक्स। यदि कोई इन्फेक्शन हुआ है, इन्फेक्शन की वजह से सीलिया इफेक्टेड हुई है, इन्फेक्शन की वजह से सीलिया की बीमारी हो रही है, उस कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, ऑफ्लॉक्सासिन प्लस ओनिडाजोल का O2 का कंपोजिशन आता है, O2 का इस्तेमाल करना चाहिए, मेट्रोनिडाजोल का इस्तेमाल करना चाहिए। डोजेस की बात करूँ, कंप्लीटली डिपेंडेंट करता है पेशेंट को, वैसे 400 mg BD भी दिया जाता है, ये 700 mg में आता है। ओनिडाजोल प्लस ऑफ्लोक्सासिन, ये एंटीबायोटिक भी काफ़ी इफेक्टिव होती है सीलियक डिसीज में, इनका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो बीमारी आती है, अब हमारी दूसरी बीमारी हम लोग लेते हैं, वो होते हैं हमारे swelling in the gall bladder. यदि मरीज को गाल ब्लेडर के अंदर यानी कि पित्ताशय जो होता है, अपने जो लीवर के जस्ट डाउन साइड पे पित्ताशय होता है, गाल ब्लेडर होता है, यदि इसमें सूजन हो रही है तो अब वो क्या होती है, आती कैसे, कारण क्या, कॉजेज क्या, समझते हैं। देखिएगा उसको introduction. Swelling in gall bladder is also known as cholecystitis. ये पॉइंट को आप समझिएगा, इसमें एक पॉइंट लिखा है, कोलिसिस्टाइटिस का मतलब होता है सूजन आना गाल ब्लेडर में, ये टर्मिनोलॉजी के अंदर माना जाता है, ठीक है। पित्ताशय में सूजन की स्थिति को कोलिसिस्टाइटिस कहा जाता है, पित्ताशय में सूजन की कंडीशन को कोलिसिस्टाइटिस कहा जाता है। When अब होता क्यों है, when stone develop in gall bladder, जब भी पेट में पथरी होती है गाल ब्लेडर में, it block the bile juice and start swelling in gall bladder. देखो गॉल ब्लेडर में क्या हुआ, ये रहा आपको वन बिट, ये नॉर्मल कंडीशन है, गॉल ब्लेडर है आपका, गॉल ब्लेडर की ट्यूब है। अब अगर क्या होगा कि यहाँ पे अगर कोई स्टोन बन गई हो, है ना, यहाँ पे स्टोन बनी है, ये स्टोन बनी, स्टोन बन के यहाँ चली गई और ये गॉल ब्लेडर की जो छोटी छोटी थैली है ना, इसको यहाँ पे इसने ब्लॉक कर दिया। अब ब्लॉक करने की वजह से आपको क्या होगा, इस वाले एरिया में इन्फ्लामेशन हो जाएगा, सूजन टाइप की बनेगी, उससे जो बाइल जूस है वो भी सीक्रेट नहीं हो पाएगा, डाइजेशन बिगड़ जाएगा, बहुत सारी प्रॉब्लम्स मरीज को होने लगती है। तो यहीं पे मैंने ये लिखा हुआ है, पित्ताशय में पथरी होने के कारण पित्त रस नहीं निकल पाता है, इस कारण पित्ताशय में सूजन का बन जाती है ना। पित्ताशय में क्या होगा, पित्ताशय यानी कि गॉल ब्लेडर की बात की जा रही है, यहाँ पर सूजन बनने लगेगी मरीज को पथरी के कारण है। दो प्रकार का होता है, ये भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। टाइप्स ऑफ कोलिसिस्टाइटिस, कोलिसिस्टाइटिस के कितने प्रकार यहाँ पे होते, दो प्रकार का कोलिसिस्टाइटिस होता है। पहला यानी कि पित्ताशय में सूजन भी दो प्रकार से आती है, एक तो कैलकुलस यानी कि पथरी के कारण, और दूसरा कारण बताता हूं। पहली होती है कैलकुलस कोलिसिस्टाइटिस, मतलब होता है it is common type of cholecystitis, एक सामान्य प्रकार होता है, not occur severe condition, इनमें बहुत ज्यादा खतरनाक कंडीशन नहीं बनती है, मरने वाली कंडीशन नहीं बनती है इसमें, ठीक है। मरीज के या पित्ताशय के सूजन का आम कारण, आम प्रकार का कारण होता है। आमतौर पर इसका कोई गंभीर स्थिति पैदा, गंभीर का मतलब देखो सीवियर तो होगा, पेशेंट को इफेक्ट तो होगा, परंतु ऐसा नहीं कि मरने की कंडीशन में मरीज आ जाता है तुरंत इससे, ठीक है। It block the gall bladder which is mainly due to stone, है ना। इसमें होता क्या है, इस बीमारी में यह पित्ताशय में रुकावट आने के कारण होता है। यह पित्ताशय में रुकावट मुख्य रूप से पित्त की पथरी के कारण होती है। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डायग्राम में कि यहाँ पे मरीज में पथरी बन गई, ये पथरी कहाँ चली गई, पथरी निकल के गाल ब्लेडर से यहाँ पर आ गई, यहाँ पे रुक गई, इससे बाइल जूस नहीं बन रहा, इसको कैलकुलस कोलेसिस्टाइटिस कहते हैं। कैलकुलस का मतलब ही होता है पथरी या फिर पथरी बनना या फिर पत्थर बन जाना हमारे पेट में, पथरी उसे हिंदी में कहते हैं, ठीक है, और इंग्लिश में उसे कैलकुलस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ता हूं दूसरे प्रकार के ऊपर, एक कैलकुलस कोलेसिस्टाइटिस। एक कैलकुलस कोलेसिस्टाइटिस क्या होता है देखिएगा, ये दूसरा प्रकार है पथरी सूजन आने का। उसमें it is severe condition of cholecystitis, ये बहुत ज्यादा सीवियर कंडीशन होती है, हाईली डेंजरस होती है पेशेंट के लिए। पित्ताशय की सूजन का एक गंभीर प्रकार का कारण होती है। It is mainly due to severe injury in gall bladder. Hindi में देखिएगा, यह मुख्य रूप से पित्ताशय में किसी प्रकार की क्षति या चोट के कारण से होता है। यानी कि पित्ताशय जो गाल ब्लेडर है उसमें कोई चोट लग गई है, एक्सीडेंट की वजह से लगे या what ever reason, कुछ भी कारण से यदि मरीज को गोल ब्लैडर में चोट लगी है तो सूजन आ जाएगी, सीवियर कंडीशन ये मरीज में बन सकती है। ठीक है, इसके जो अगर कोलिसिस्टाइटिस के सिम्टम्स की बात करूं, पित्ताशय में सूजन की, तो मरीज को सिंपली सबसे पहले होगा फीलिंग कोल्ड, ठंड लगना, मरीज को बहुत ज़्यादा ठंड लगने लगेगी इस बीमारी में, इस प्रॉब्लम में। और एब्डोमेन बम्प यानी कि पेट एकदम सूज सा फूल सा जाएगा, बम्प हो जाएगा पेट। जॉन्डिस, मरीज को पीलिया भी होगा, बिल्कुल पीलिया हो जाएगा। हाई फीवर, बहुत ज़्यादा बुखार देखने को मरीज में मिलेगा। नोजिया, वोमिटिंग, जी मचलाना, उल्टियाँ होना, मतली आना, इस प्रकार से सीवियर एब्डोमिनल पेन यानी कि पेट में अत्यधिक दर्द होना। ठीक है, ये कुछ सिम्टम है जो कि आपको देखने को मिलेंगे कौन से कंडीशन में, कोलिसिस्टाइटिस की कंडीशन में। ठीक है गाइस, कोलिसिस्टाइटिस के कोज, अब अच्छा कोजेस क्या है, कारण क्या है होने का। पहला होता है गाल ब्लेडर ट्यूब ट्यूमर, पित्त नली में जो ट्यूमर है उसके कारण होता है, ट्यूमर हो गया गाल ब्लेडर में, वो बंद हो गया, ठीक है, वो ऐसा हो सकता है। ब्लड वेसल्स डिसऑर्डर, रक्तवाहिकाओं से संबंधित समस्या है। रक्तवाहिकाओं से मतलब क्या है, अगर मान लीजिए गाल ब्लेडर से वेन और प्रॉपरली आर्टरी वगैरह ब्लड सप्लाई नहीं करेगी तो गॉल ब्लेडर बिल्कुल खराब होगा, उसमें प्रॉब्लम आएगी 100%, तो यानी कि रक्तवाहिकाओं की problem. High density of bile juice, ये पॉइंट समझिएगा, high density of bile juice का मतलब होता है कि अगर पित्ताशय में जो पित्त रस बन रहा है वो ज़्यादा गाढ़ा है, ज़्यादा गाढ़ा होने की वजह से भी उसमें सूजन आ सकती है आपको। लो ब्लड सप्लाई, अभी बोला कि अगर गाल ब्लेडर में पर्याप्त मात्रा में ब्लड नहीं जाएगा तो भी हो सकता है। गोल ब्लेडर का यदि कोई संक्रमण है, कोई बैक्टीरिया ने कर दिया उसमें आक्रमण, वायरस ने कर दिया, फंगस ने कर दिया, कोई प्रॉब्लम हुई तब भी संक्रमण में हो सकता है। एब्डोमेन इंजरी, और ये सबसे सीवियर कोज है, पेट में चोट अगर लगी है और गाल ब्लेडर तक अगर इफेक्ट हुआ है तो भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ट्रीटमेंट में एक बेसिक सा मैंने प्रिस्क्रिप्शन फॉर्म लिया, अगर होता है तो आप क्या करोगे। सबसे पहली बात है कि मरीज को हमें क्या करना है, सबसे पहले मरीज को हमें दर्द में आराम लगना है। डायनेपार इंजेक्शन काफी इफेक्टिव होता है, 75 mg सुबह बीडी सुबह शाम, मतलब बीडी यानी कि सुबह शाम मरीज को देना चाहिए। दर्द मेंटेन करो। इन्फेक्शन, यदि मरीज को कोई इन्फेक्शन हुआ है, गॉल ब्लैडर में कोई संक्रमण हुआ है या फिर चोट लगने की वजह से कोई संक्रमण हुआ है, एंटीबायोटिक सबसे इफेक्टिव ज़्यादातर यूज होती है, टेजार के नाम से मिलती है, 2.25 mg BD सुबह शाम टेजार इंजेक्शन देते हैं। कंपोजिशन की बात करूँ अगर मैं टेजार की, तो टेजार में यहाँ पे लिखा हुआ है, टेजार में पिप्रासिलिन प्लस टेजोबैक्टम दोनों का कंपोजिशन होता है, पिप्रासिलिन प्लस टेजोबैक्टम। साथ में इनको डाइजेस्ट करने के लिए पेंटाप्रोजोल हमें देना होगा क्योंकि एंटीबायोटिक हैवी है, इसको डाइजेशन के लिए पेंटोप इस्तेमाल करते हैं। 40 mg OD सुबह इस्तेमाल किया जा सकता है, खाली पेट मरीज को ये लगाया जा सकता है। इसका टेबलेट फॉर्म भी आता है, IV form भी। यदि मरीज भर्ती है तो इंजेक्शन फॉर्म का इस्तेमाल करो, यदि वो Medicine टैबलेट फॉर्म पे है तो फिर मरीज को हम लोग टेबलेट फॉर्म पे भी दे सकते हैं। अगर वो ट्रीटमेंट हम स्टोन का करेंगे, यदि मरीज को पथरी के कारण दर्द हो रहा है, पथरी बनी है, तो पथरी को गलाने के लिए यूडीलिव टैबलेट सबसे इफेक्टिव होती है। 150 mg की सुबह शाम इस्तेमाल की जाती है। इसमें जो यूडीलिव ये वाली टेबलेट इस्तेमाल होती है 150 mg, इसमें आर्सोडिऑक्सीकोलिक एसिड होता है। आर्सोडिऑक्सीकोलिक एसिड ये कंपोजिशन है इसका, आर्सोडिऑक्सीकोलिक एसिड। यूडीलिव सबसे फेमस ब्रांड है, बहुत सारे नाम से बिकती है, बट मैंने यूडीलिव लिया, 150 mg की टेबलेट है, काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो ये बेसिक से एक प्रिस्क्रिप्शन, एक ट्रीटमेंट हुआ कि भैया मरीज को यदि दर्द है, इन्फेक्शन है, तो आप उसमें एक एंटीबायोटिक दो, टेजार पिपरासिलिन प्लस टेजोबैक्टम का कॉम्बिनेशन में 2.25 mg BD सुबह शाम दो, और डायनेपार से उसको ईजिली रिलीफ लगेगा दर्द में। टेबलेट फॉर्म में भी आती है, आईवी फॉर्म में भी आती है। सीवियर पेन है, भर्ती है तो आईवी यूज करो, नॉर्मल है तो टेबलेट में दे दो। और अगर पथरी के कारण आपने सोनोग्राफी करी, डिटेक्शन हो गया, तो यूडीलिव टेबलेट उसको गलाने के लिए पथरी को इस्तेमाल करना चाहिए। आगे बढ़ता हूं मैं, नेक्स्ट आता हमारी बीमारी होती है Abdominal infection. यदि मरीज को पेट में किसी प्रकार का संक्रमण हो गया है तो आप क्या करोगे? सबसे पहले इंट्रोडक्शन समझो कि पेट में संक्रमण क्या होता है। Gastroenteritis is also known as abdominal flu. देखो, पेट में संक्रमण होने को गैस्ट्रोएंट्राइटिस कहा जाता है। इस पॉइंट को ध्यान रखना, बहुत बार Doctor इसका इस्तेमाल करते हैं। गैस्ट्रोएंट्राइटिस का मतलब पेट में संक्रमण का हो जाना, also known as abdominal flu. इसको हम लोग क्या कहते हैं, एब्डोमिनल फ्लू के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। गैस्ट्रोएंट्राइटिस को आमतौर पर पेट का फ्लू या फिर पेट का इन्फेक्शन या पेट का संक्रमण भी कहा जाता है, ठीक है। It is condition in which infection in intestine and abdomen and start swelling. यानी कि क्या होता है, यह एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें पेट और आंतों व जलन होती है और सूजन आने, मतलब पेट में मरीज को पूरे पेट में जलन होगी और पेट में सूजन टाइप की बनेगी, आंतों और एब्डोमेन के हल्के ऑर्गन से जुड़ी हुई यह बीमारी होती है। पेट का संक्रमण होगा क्या भैया, सिंपली कुछ लक्षण देखने को मिलेंगे, हाई फीवर आएगा मरीज को, है ना, स्टोमक होगा, उसके बाद डायरिया हो जाएगा, वोमिटिंग हो जाएगा, ये कुछ कंडीशन देखने को मिलेगी। आइए देखते हैं इसके प्रकार के बारे में, है ना। एक होता है वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस, है ना, प्रकार की बात कर रहा हूं मैं। वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस होता है, पहला है वायरस के कारण होने वाला गैस्ट्रोएंटराइटिस। देखिएगा, viral gastroenteritis cause by different viruses, बहुत सारे वायरस के कारण ये बीमारी हो सकती है। It is also known as flu of stomach. इसको फ्लू कब कहोगे, जब वायरस का संक्रमण हो गया है तब इसे फ्लू ऑफ स्टमक यानी कि पेट का फ्लू के नाम से जानोगे, है ना। In this infection start swelling in abdomen, इसमें मरीज को पेट की आंतों में एक सीवियर सी सूजन, मतलब हाईली सूजन मरीज को देखने को मिलेगी। आप इजीली समझ जाओगे पेट में सूजन आई हुई है, पेट का फ्लू हुआ है। क्यों हुआ है? वायरस के कारण हुआ है, जिसे वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस कहते हैं। It is transfer by direct contact with infected person and infected food and water. देखो कारण समझ में आया कि भैया या तो ये आपको हुआ क्यों है, या तो कोई ऐसे संक्रमित मरीज के संपर्क में आप आए हो तो हुआ है, या फिर आपने कोई ऐसा दूषित भोजन या दूषित पानी किया है तब तो इस कंडीशन में मरीज को हमको सजेस्ट करना है बॉयल वाटर यूज करना है, ताजा खाने को सेवन करना होता है मरीज को, ठीक है। वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस। एक होता है बैक्टीरियल गैस्ट्रोएंटराइटिस। देखो वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस और बैक्टीरियल गैस्ट्रोएंटराइटिस में अंतर होता है, ये मैं आपको लक्षणों में बताने वाला हूं आगे। Bacteria that cause intestinal infection which is called bacterial gastroenteritis, जिसे हम बैक्टीरियल गैस्ट्रोएंटराइटिस कहते हैं। बैक्टीरियल द्वारा होने वाले आंतों में होने वाले संक्रमण को बैक्टीरियल गैस्ट्रोएंटराइटिस कहते हैं। अब दोनों में आप अंतर कैसे पता कर पाओगे? ऐसे कर पाओगे। गैस्ट्रोएंटराइटिस के सिम्टम, यदि बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा तो मरीज को डायरिया यानी कि दस्त लग जाएंगे, वोमिटिंग उल्टियां होने लगेगी और लाइट फीवर, बिल्कुल थोड़ा बहुत फीवर मरीज को रहेगा और एब्डोमेन पेन, थोड़ा बहुत पेन होगा, हल्की फुल्की आपको सूजन देखने को मिलेगी, है ना। और अगर आपको वायरल का संक्रमण हुआ, पहली चीज मरीज को बहुत तीव्र फीवर आएगा, रिपीटेड रिपीटेड होगा, पैरासीटामोल देते रहोगे तो भी मरीज को इजीली रिलीफ नहीं लगेगा। ऐसी कंडीशन को high fever, diarrhoea, severe diarrhoea, बहुत अधिक दस्त, पानी वाले दस्त मरीज को लगेंगे, नोजिया, वोमिटिंग कंटिन्यूअसली, उसको जी घबराना, मतली आना रहेगा, उल्टियाँ होगी, एब्डोमिनल पेन सीवियर, बहुत ज्यादा मरीज को एब्डोमिनल पेन और पेट में मरीज को एकदम बम्प टाइप का अलग ही स्वेलिंग टाइप का महसूस होगा, उसे एब्डोमिनल फ्लू यानी कि वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस कहेंगे। ये कंडीशन अगर सामान्य अवस्था में रहती है यानी कि बैक्टीरियल किसी वजह से हुआ है। ट्रीटमेंट पे बात करते हैं, पूरा प्रिस्क्रिप्शन फॉर्म यहाँ पे है। सबसे पहले ट्रीटमेंट ऑफ डिहाइड्रेशन, सबसे पहले मरीज को दस्त लगते हैं इसमें, तो दस्त के कंडीशन में आप जो ट्रीटमेंट करोगे वो उसको करोगे सबसे पहला कि डिहाइड्रेशन मरीज के पानी की कंटिन्यूअसली आपको मेंटेन करना है। तो 500 ml NS with MVI multivitamin injection के साथ में OD सुबह दिन में एक बार मरीज को देना है। 500 ml NS है ना, नॉर्मल सलाइन में मिक्स करना है, MVI multivitamin mix करके सुबह देना है मरीज को। 500 ml DNS plane शाम के टाइम पे OD दिन में, रात में एक ही बार देना है DNS, ताकि इन दोनों से उसका फ्लूइड लेवल मेंटेन रहेगा। बाकी डिपेंड करता है पेशेंट को कितना डिहाइड्रेशन है, कितना फ्लूइड देना है, बट स्टैंडर्ड डोजेस की बात कर रहा हूं मैं। ट्रीटमेंट ऑफ वोमिटिंग, वोमिटिंग के लिए डेफिनेटली डोमपेरिडोन टेबलेट BD दिन में 2 बार इसको इस्तेमाल करना चाहिए ताकि इससे वोमिटिंग मेंटेन होगी। अब पानी की कमी मेंटेन करी हमने, उल्टियों को मेंटेन किया, अब करना क्या है, ट्रीटमेंट ऑफ डायरिया का ट्रीटमेंट करना है। तो इसमें सबसे इफेक्टिव होती है मेट्रोनिडाजोल गाइस, बहुत इफेक्टिव Medicine है मेट्रोनिडाजोल। सुबह BD दिन में BD यानी कि सुबह शाम मरीज को देना है। अगर मेट्रोनिडाजोल से आराम नहीं लगता है तो चेंज करके O2 पे स्विच हो जाना है। O2 ofloxacin plus ornidazole का कंपोजिशन मिलता है, ये भी BD सुबह शाम ये टेबलेट का इस्तेमाल करते हैं। 700 mg की टेबलेट आती है। साथ में आपको प्रोबायोटिक कैप्सूल है ना, ये कौंसुल ने कैप्सूल है गाइस, ये कैप्सूल है ना, ये कैप्सूल है। प्रोबायोटिक के कैप्सूल सुबह शाम देने हैं मरीज को, सुबह शाम कैप्सूल देना है। प्रोबायोटिक में क्या होता है, प्रोबायोटिक बैक्टीरियाज रहते हैं जो कि बहुत अच्छा डाइजेशन को मेंटेन करते हैं। Treatment of fever and pain, यदि मरीज को दर्द और बुखार ज़्यादा है तो डेफिनेटली पैरासीटामोल। अब डिपेंड करता है कितना ज़्यादा कितने टाइम में फीवर रिपीट हो रहा है ना, ज़्यादा रिपीट हो रहा है तो हम लोग आईवी इन्फ्यूज़न देते हैं मरीज को, ठीक है। अगर नॉर्मल है तो हम लोग टेबलेट से मेंटेन करते हैं, इससे दर्द भी मरीज का नियंत्रित होगा। यदि हाई सीवियर पेट में बहुत ज़्यादा मरीज को अगर दर्द वगैरह है, उस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे सबसे अच्छी मैं एक पेन किलर मानता हूँ जो कि डायनेपार होती है, डायनेपार का आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। स्वेलिंग वगैरह अगर देखने को मिल रही है तो हम लोग कुछ मेडिकेशन अदर ट्रीटमेंट इसका करना पड़ता है, सिग्नोफ्लेम वगैरह यूज करते हैं। तो I hope कि गाइज आपको इतना तो समझ में आया होगा। I hope कि गाइज आपको इतना समझ में आया होगा। इस तरह का मैं ये अभी 3 डिसीज बताइए, डेफिनेटली मैंने थंबनेल में 5 डाली थी, इसका डिटेल वॉक राउंड वीडियो चाहिए, इस प्रकार का मैंने पढ़ाया है। ये बुक अगर आपको चाहिए तो हम PDF के रूप में देते हैं, पूरा ऑनलाइन कोर्स देते हैं, बुक में जितने टॉपिक है सारी वीडियोस के रूप में एक्सप्लेन किया गया है। हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी हुई है, कैसे परचेस करना है उसके लिए। बुक परचेस करने के लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आप प्ले स्टोर पे जाइएगा, जैसे आप प्ले स्टोर पे जाओगे यहाँ पे सर्च कीजिएगा आप सिंपली इंडियन Medical Lecture, ये सर्च करोगे तो ये वाली जो एप्लीकेशन है ये आएगी, इसको ओपन कीजिएगा। हमारी इस एप्लीकेशन को ओपन करेगा आप, जैसे आप इसको ओपन करते हो यहाँ पे ये ऑप्शन बनाता है व्हाट्सअप से लॉगिन करना है, आप व्हाट्सअप से मत कीजिएगा, नीचे लिखा है यूज़ अनदर मेथड, इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको ये ऑप्शन ओपन होगा, आपके मोबाइल नंबर यहाँ पे डालने का ऑप्शन आएगा, मोबाइल नंबर डाल के आप कंटिन्यू करोगे, जैसे आप कंटिन्यू करोगे ये ऑटोमेटिकली OTP आपके मोबाइल में से ले लेगा। जैसे यहाँ पे OTP लेता है ये ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे शुरू में आपको डाला हुआ बुक या किताब खरीदे, यहाँ से जाकर भी आप देख सकते हो ये बुक परचेस करने का ऑप्शन यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ से नहीं आता है डायरेक्टली यहाँ से भी आप इस पे जाओगे तो आ जाएगा, यहाँ से नहीं आता है तो नीचे स्टोर का एक ऑप्शन मिलता है, ये वाला स्टोर पे आप सिंपली जाइएगा। जैसे स्टोर पे आप यहाँ पे ओपन करोगे, आप स्टोर पे ओपन करोगे तब भी अपना बुक आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, सिंपली ये मेडिकल वाले बुक को ओपन करना है।
सिंपली ये मेडिकल वाले बुक को ओपन करना है, इसे क्लिक करोगे ऊपर आपको कंटेंट करके दिखाई देगा, नीचे आपको दिखाई देगा बाय now. आप बाय now पे जाकर पेमेंट कर सकते हो। कंटेंट पे जब जाओगे तो प्री आप देख सकते हो, पहले बुक वगैरह डली हुई है, बट ये अभी लॉक है, ये सारी चीज़ें लॉक लगा हुआ है। आपको ओपन कब होगा, ये ओपन होगा जब आप यहाँ से बाय now पे, ये जो ऑप्शन है इस पे बाय now पे जैसे आप क्लिक करोगे, जैसे ही बाय now पे क्लिक करोगे थोड़ा सा लोडिंग बताएगा। उसके बाद एग्जैक्टली पेमेंट मेथड ओपन करेगा, फोन पे गूगल पे आपको जो भी पेमेंट करना हो पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आप पेमेंट करोगे यहाँ पे ये वापस आपको बैक जाना है यहाँ पे और कंटेंट में जाना है। कंटेंट में आप जैसे ही जाओगे यहाँ पे ये ऑप्शन आपको बता देगा। अब ये यहाँ पे लॉक था, जब पेमेंट कर दोगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। इस तरह से आपको ये परचेसिंग करना होगी।